हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है Alok Kashyap, movie showdown channel में आपका स्वागत है। और आज मैं आपको कुछ मोस्ट रोमांटिक कोरियन ड्रामा बताऊंगा जो आप लोगों को MX player पर हिंदी डब्ड में मिल जाएगा। और ये सभी ड्रामा बहुत ही ज़्यादा अच्छी है, ठीक है। और ये सभी ड्रामा मेरी पर्सनल फेवरेट है, ओके। और अगर आप लोगों ने मेरे लिस्ट में से कोई भी ड्रामा देखा है तो कमेंट में ज़रूर बताना कि वो ड्रामा आप लोगों को कैसा लगा था, और नहीं देखा है तो जाकर देखना, ठीक है। सच बोल रहा हूँ, सभी की स्टोरी बहुत ही ज़्यादा अच्छी है, ठीक है। और अगर आप लोगों को मेरे वीडियो में से कोई भी ड्रामा चाहिए तो उसके लिए आप मुझे इंस्टाग्राम पर DM कर सकते हो या फिर मेरे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हो। दोनों का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, नहीं तो आपको अबाउट सेक्शन में भी दोनों का लिंक मिल जाएगा। तो ज़्यादा टाइम ना वेस्ट करते हुए चलो वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
हमारी 10 नंबर पे ड्रामा है what is wrong with secretary Kim. ये एक ऐसी बिजनेस रोमांटिक कॉमेडी ड्रामा है जो बहुत ही एक्साइटिंग है, क्योंकि इस ड्रामा में स्टीमी रोमांस है, जेलेसी और हेट वाली एक इंटरेस्टिंग लव ट्रायंगल है जो इस ड्रामा को एक बहुत ही इंटरेस्टिंग ड्रामा बनाती है। इस ड्रामा में स्टोरी दिखाई गई है यंग जुंग की, जो अपने फैमिली बिजनेस का वाइस प्रेसिडेंट है और उसके पोजीशन को अचीव कराने में उसके सेक्रेटरी किम मिसू का बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन है। पर यंग जुन इतना ज्यादा सेल्फ सेंटर्ड है कि उसने कभी भी मिसू के काम को अप्रिशिएट नहीं किया। पर जब पूरे 9 साल साथ काम करने के बाद मीसू सडनली रिजाइन कर देती है तो यंग जुंग को रियलाइज होता है कि वो मीसू के बिना कुछ भी नहीं है और उसके और मीसू के बीच का बॉन्ड बॉस एम्प्लॉय से बढ़कर है। पर ये प्यार है या कुछ और, ये उसे भी पता नहीं है। पर जब वो मीसू को किसी और के साथ देखता है तो उसे जलन होने लगती है और इसलिए अब वो मीसू को डेस्परेटली अपने पास चाहता है। पर प्रॉब्लम ये है कि यंग जुंग का बड़ा भाई सुनयुन भी मीसू से वन साइडेड लव करता है और इसलिए वो मीसू को वापस यंग जुंग के पास नहीं जाने देना चाहता है। तो अब इस कॉम्प्लिकेटेड लव ट्रायंगल में क्या होगा ये जानने के लिए आपको देखना होगा इस ड्रामा को, जिसे आप MX player पर देख सकते हो। हमारी 9 नंबर पे ड्रामा है don't dare to dream. ये एक इंटेंस लव ट्रायंगल ड्रामा है जिसमें आपको स्ट्रीमी रोमांस और जेलसी हिट वाली एक बहुत ही इंटरेस्टिंग लव स्टोरी देखने को मिलेगी। इस ड्रामा में स्टोरी दिखाई गई है नारी की, जो पुअर बैकग्राउंड से बिलोंग करने वाली एक हार्ड वर्किंग लड़की है, जो अब SBC broadcasting में एक टेम्परेरी एंकर है और SBC broadcasting का स्टार एंकर है हवेशिन, जिस पर नारी को 3 साल से क्रश था। पर अब सिचुएशन डिफरेंट है। अब नारी उसे सिर्फ अपना जॉब राइवल समझती है। पर इवेंचुअली साथ साथ काम करते करते इन दोनों की फीलिंग्स रिफर्बिश्ड होने लगती है और इस बार हवेशिन नारी के लिए फील करने लगता है। पर इन दोनों के बीच की प्यार की कैंडल ब्लूम होती उससे पहले ही नारी की मुलाकात हवेशिन के बेस्ट फ्रेंड और चैबोल कंपनी का एयर जुनवॉन से होती है, जिसे नारी से लव एट फर्स्ट साइट हो जाता है और इसलिए वो नारी के दिल को जीतने के लिए बहुत कुछ करता है और नारी भी उसके अफेक्शन में आने लगती है। तब इस इंटरेस्टिंग और इंटेंस लव ट्रायंगल में किसका प्यार पूरा होता है ये जानने के लिए आपको देखना होगा इस ड्रामा को, जिसे आप MX player पर देख सकते हो। हमारी 8 नंबर पे ड्रामा है प्लेफुल किस। इस ड्रामा को 7.1 की IMDb rating मिली है। एक amazing high school romantic comedy drama है जिसमें क्यूट लव स्टोरी है, लव ट्रायंगल है और इंटरेस्टिंग प्लॉट है। इस ड्रामा में स्टोरी दिखाई गई है हानि की, जिसे अपने क्लास के सबसे पॉपुलर और हैंडसम लड़के संगजू से फर्स्ट साइड लव हो जाता है। पर प्रॉब्लम यह है कि क्लास में इन दोनों का स्टेटस एक दूसरे से बिल्कुल डिफरेंट है। जहाँ संगजू एक परफेक्ट स्टूडेंट है, वहीं हानि क्लास की सबसे डम्प लड़की है और इसी वजह से हानि को संगजू से अपने फीलिंग को कन्फेस करने में डिफिकल्टी हो रही है। पर वो कहते हैं ना, अगर आपका प्यार सच्चा हो तो आपको वो एक दिन जरूर हासिल होगा। और ऐसा ही होता है हानि के साथ, जब अर्थक्वेक की वजह से उसका घर टूट जाता है, जिसके बाद मजबूरी में उसे अपने पापा के बेस्ट फ्रेंड के घर में शिफ्ट होना पड़ता है। पर लकली हानि के पापा का बेस्ट फ्रेंड का बेटा संगजू होता है, जिससे हानि डेस्परेट प्यार करती है और इसीलिए एक साथ एक ही घर में रहने की वजह से अब हानि के पास संगजू के दिल में अपने लिए फीलिंग डेवलप करने का अच्छा मौका है। तो क्या हानि संगजू के दिल में अपने लिए प्यार डेवलप करने में कामयाब हो पाती है नहीं, ये जानने के लिए आपको देखना होगा इस ब्यूटीफुल ड्रामा को, जिसे आप MX Player पर देख सकते हो। हमारी 7 नंबर पर ड्रामा है the light in your eyes. ये एक brilliant time travel emotional romantic drama है। ये एक ऐसी ड्रामा है जिसे आप ट्रू मास्टरपीस ड्रामा कंसीडर करोगे, क्योंकि इस ड्रामा में वो सभी स्पाइसेस हैं जो एक कोरियन ड्रामा लवर को चाहिए। इस ड्रामा में स्टोरी दिखाई गई है हिजा की, जिसे एक दिन एक मिस्टीरियस वॉच मिलता है जिसकी मदद से वो टाइम को मैनिपुलेट कर सकती है। और इसलिए जब उसके फादर का एक्सीडेंट होता है तो हिजा अपने फादर की जान बचाने के लिए टाइम को रिवाइंड करती है, पर अनफॉर्चुनेटली टाइम को बहुत बार रिवाइंड करने के बाद भी वो एक्सीडेंट नहीं रुकता है। पर टाइम को बार बार रिवाइंड करने की वजह से हिजा की उम्र बाकी लोगों के कंपैरिजन में बहुत तेजी से बढ़ने लगती है, जिसका नतीजा ये होता है कि जो हेजा कुछ दिनों पहले 26 की थी वो अब एक 70 साल की बूढ़ी औरत बन गई है, जिसकी वजह से अब उसके फैमिली फ्रेंड्स, यहाँ तक कि उसका लविंग बॉयफ्रेंड लीजुंग भी उससे पहले पहचान नहीं पाता है, पर बाद में वो हेजा को पहचान कर उसे दोबारा से यंग करने के तरकीब को ढूंढने लगता है। तो अब क्या हेजा दोबारा से यंग हो पाएगी या नहीं, ये जानने के लिए आपको देखना होगा इस ब्यूटीफुल रोमांटिक ड्रामा को, जिसे आप MX Player पर देख सकते हो। हमारी 6 नंबर पे ड्रामा है वंस अगेन। ये एक outstanding romantic comedy family drama है जिसे आपको बिल्कुल भी मिस नहीं करना चाहिए, क्योंकि एक ब्लॉकबस्टर ड्रामा है जिसने 18 से ज्यादा अवार्ड और बहुत से रिकॉर्ड अपने नाम किए थे और इसलिए तो इस ड्रामा को 8.4 की हाई IMDb rating मिली है। इस ड्रामा की स्टोरी रिवॉल्व करती है सोंगयोंग और रुकबुन और उनके 4 बच्चों के अराउंड। ये दोनों तो अपनी एक प्यारी और अच्छी मैरिड लाइफ जी रहे हैं, पर इनके सभी बच्चों की मैरिज लाइफ और love life totally messed up है और इसलिए ये दोनों अपने बच्चों के लिए बहुत वरीड हैं। और अब सोंगा फैमिली के ये चारों बच्चे कैसे अपने फैमिली के सपोर्ट से अपनी अपनी लव लाइफ को इम्प्रूव करते हैं, यही ड्रामा में दिखाया गया है। ये एक बहुत ही खूबसूरत इमोशनल फैमिली ड्रामा है जो आपको कॉमेडी रोमांस से हंसाएगा भी और फैमिली वैल्यूज और मेलो ड्रामा से इमोशनल भी करेगा। तो फिर अगर आप इस ड्रामा को देखने में इंटरेस्टेड हो तो आप इसे MX Player पर देख सकते हो। हमारी 5th number पर ड्रामा है सस्पिशियस पार्टनर। एक आउटस्टैंडिंग रोमांटिक थ्रिलर ड्रामा है जिसे 7.9 की IMDb rating मिली है। ये ड्रामा रोमांटिक कॉमेडी, लॉ और थ्रिलर जॉनरा पर बेस्ड है। इस ड्रामा में स्टोरी दिखाई गई है जीवुक की, जो एक इंटेलिजेंट प्रोसिक्यूटर है और उसके अंडर में काम करती है एक इंटर्न बोंगहेई, जो हमेशा खुद को अनफॉर्चुनेट और एम्बेरसिंग सिचुएशन में डालती रहती है। पर उसकी एक्चुअल प्रॉब्लम तब शुरू हो जाती है जब वो खुद के ही एक्स बॉयफ्रेंड के मर्डर की प्राइम सस्पेक्ट बन जाती है। जिसके बाद ये दोनों मिलकर रियल मर्डरर को ढूंढने की कोशिश करते हैं, जो एक खतरनाक साइको किलर है। तो अब क्या ये दोनों इस केस को सॉल्व कर पाएंगे या नहीं, और उसी दौरान इन दोनों को प्यार कैसे होता है, ये जानने के लिए आपको देखना होगा इस इंटरेस्टिंग ड्रामा को, जिसमें एक सीरियस मर्डर केस को भी बहुत अच्छी तरह से रोमांस और कॉमेडी टच के साथ ऑडियंस को प्रेजेंट किया गया है।
हमारी फोर्थ नंबर पे ड्रामा है my ID is Gangnam beauty. इस ड्रामा को 7.8 की IMDb rating मिली है। ये college life romantic comedy drama है जिसका कॉन्सेप्ट ट्रू ब्यूटी की ही तरह सेम है कि इंसान की असली ब्यूटी उसके इनसाइड एग्जिस्ट करती है, ना कि आउटसाइड। पर इस ड्रामा की स्टोरी लाइन ट्रू ब्यूटी से बहुत डिफरेंट है। इस ड्रामा में स्टोरी दिखाई गई है कैंग मिराई की, जो एक एवरेज सी दिखने वाली लड़की थी और उससे अपने लुक की वजह से पूरे स्कूल लाइफ में लोगों से बुली और ट्रोल होना पड़ा था और इसीलिए इन सभी चीजों से परेशान होकर वो प्लास्टिक सर्जरी करवा के एक खूबसूरत लड़की बन जाती है ताकि कॉलेज लाइफ में उसके लुक को लेकर कोई भी उसे ट्रोल ना करे। पर अभी भी जो लोग उसे जानते हैं वो उसे प्लास्टिक सर्जरी मॉन्स्टर के नाम से ट्रोल करने लगे हैं। और इसके साइड बाय साइड स्टोरी दिखाई गई है डॉक्यूंग और वू योंग की, जो लड़कियों के बीच अपने गुड लुक और स्मार्टनेस की वजह से बहुत पॉपुलर हैं। पर ये दोनों भी ऊपर से तो खुश रहते हैं पर अंदर से अपने अपने पर्सनल प्रॉब्लम का दर्द छुपाकर जी रहे हैं। तब ये तीनों जो खुद के ही पर्सनल प्रॉब्लम से सफर कर रहे हैं कैसे एक दूसरे के दुख दर्द के साथी बनते हैं और फिर कैसे इन तीनों के दिल में एक दूसरे के लिए फीलिंग्स डेवलप्ड होती है, ये जानने के लिए आपको देखना होगा इस ड्रामा को, जिसे आप MX Player पर देख सकते हो।
हमारी थर्ड नंबर पे ड्रामा है बी मेलोड्रामेटिक। एक अच्छी ड्रामा वही होती है जो आपको मल्टीपल जॉनरा का एंटरटेनमेंट दे और ये एक वैसी परफेक्ट ड्रामा है जो आपको इमोशंस, कॉमेडी, रोमांस को इक्वली फील कराएगी और इसी वजह से तो इस ड्रामा को 8.1 की हाई IMDb rating मिली है। इस ड्रामा की स्टोरी तीन वुमेन पर बेस्ड है जो अपने अपने लाइफ में कुछ सीरियस प्रॉब्लम से सफर कर रही हैं और ये तीनों एक दूसरे के बेस्टीज हैं। और इन तीनों में से पहली है जिंजू, जो एक ड्रामा स्क्रिप्ट राइटर है और वो अपने एक्स के साथ गुजारे 7 साल के रिलेशनशिप से ओवरकम नहीं कर पा रही है। और दूसरी है युंगजुंग, जो एक सक्सेसफुल डॉक्यूमेंट्री डायरेक्टर है पर उसे अपने बिलव्ड फियांसे को कैंसर की वजह से खोना पड़ा था और तब से ही वो परसिस्टेंट कॉम्प्लेक्स डिसऑर्डर से सफर कर रही है, जिसकी वजह से वो हमेशा अपने बॉयफ्रेंड को इमेजिन करती है और उससे बातें करती है। और तीसरी है एक बहुत ही hard working single mother Hanju, जो अपने पर्सनल और प्रोफेशनल लाइफ को बैलेंस करने के लिए बहुत मेहनत करती है। तो कैसे ये तीनों अपने फ्रेंडशिप और उस स्पेशल इंसान की मदद से अपने प्रॉब्लम्स को सॉल्व करती हैं जो इंसान इनके दिल में दोबारा से प्यार को ब्लूम करेगा, ये जानने के लिए आपको देखना होगा इस ब्यूटीफुल रोमांटिक कॉमेडी ड्रामा को, जिसे आप MX Player पर देख सकते हो। हमारे सेकंड नंबर पे ड्रामा है my unfortunate boyfriend. ये एक ऐसी ड्रामा है जिसमें मेलो ड्रामा, रोमांस और कॉमेडी कूट कूट कर भरी है और इसी वजह से ये ड्रामा लड़कियों को बहुत पसंद आने वाली है। पर इस ड्रामा की स्टोरी का एग्जीक्यूशन बहुत ही बुरी तरीके से हुआ है और यही कारण है कि इस ड्रामा को 6.1 की एवरेज IMDb rating मिला है। इस ड्रामा में स्टोरी दिखाई गई है ताइवून की, जो इतना ज्यादा मनहूस है कि वो किसी भी काम को छूता है तो खराब हो जाता है और उसकी ये मनुष्यत दूसरों को भी बहुत इफेक्ट करती है। पर उसके मनुष्यत के अलावा वो एक बहुत ही काइंड हार्टेड और हॉनेस्ट लड़का है जो कभी भी झूठ नहीं बोलता है। और वहीं दूसरे साइड यूजीना एक ऐसी लड़की है जो अपने फायदे के लिए झूठ बोलने से पहले एक पल भी नहीं सोचती है और उसे कॉर्पोरेट जॉब भी झूठ के ही दम पर मिला है। तो ये दो कम्प्लीटली डिफरेंट पर्सनालिटीज को एक दूसरे से प्यार कैसे होता है और फिर ताइबून की मनुष्यत इन दोनों के रिलेशनशिप को कैसे इफेक्ट करती है, ये जानने के लिए आपको देखना होगा इस ड्रामा को, जिसमें आपको थोड़ा सा लव ट्रायंगल और लव हेट वाला रिलेशनशिप भी देखने को मिलेगा। तो फिर अगर आप इस रोमांटिक कॉमेडी ड्रामा को देखने में इंटरेस्टेड हो तो आप इसे MX Player पर देख सकते हो।
हमारी फर्स्ट नंबर पे ड्रामा है the wind blows. इस ड्रामा को 7.6 की IMDb rating मिली है। ये एक बहुत ही स्वीट और इमोशनल रोमांटिक मेलो ड्रामा है जिसमें स्टोरी दिखाई गई है एक मैरिड कपल दोहुन और सुजिन की, जो एक दूसरे से बहुत प्यार करते हैं। पर वो कहते हैं ना कि जब आप किसी से प्यार करते हो तो आप उस इंसान को दुखी नहीं देख सकते हो, और इसलिए दोनों एक दूसरे की खुशी के लिए एक दूसरे से सेपरेट हो जाते हैं, क्योंकि दोहुन अल्जाइमर से सफ़र करने लगता है जिसकी वजह से उसकी सभी मेमोरीज धीरे धीरे फेड होने लगती है। और वहीं दूसरे साइड सुजिन को दोहुन के साथ एक हैप्पी फैमिली क्रिएट करना था जिस फैमिली में उनके प्यारे प्यारे दो बच्चे हों, पर कुछ रीजंस की वजह से दोहुन फादर नहीं बन सकता है और इन्हीं कुछ कारणों की वजह से ये दोनों सेपरेट हो गए थे। और अब पूरे 6 साल बाद किस्मत इन दोनों को दोबारा मिलाती है और क्योंकि इन दोनों के दिल में एक दूसरे के लिए प्यार अभी भी बचा रहता है, इसलिए ये दोनों फैसला करते हैं कि ये दोनों अपने इस रिलेशनशिप को एक और मौका देंगे। पर क्या सिर्फ प्यार काफी होगा इन दोनों के इस रिलेशनशिप को पूरा करने के लिए? ये जानने के लिए आपको देखना होगा इस ड्रामा को, जिसे आप MX Player पर देख सकते हो।
I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी। पसंद आई तो लाइक कर दो, कमेंट कर दो और वीडियो पर नए हो तो प्लीज़ हर चैनल को सब्सक्राइब कर देना, लाइक कमेंट कर देना और कुछ लोगों को शेयर कर देना और प्लीज़ सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर देना। और मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में।
अगर आपको top 10 best Korean and Chinese drama देखना है और टॉप 10 नेटफ्लिक्स की बेस्ट रोमांटिक कोरियन ड्रामा देखना है तो मेरी एंड स्क्रीन पे दो वीडियोस हो रही है, आप इन दोनों वीडियोस को देख सकते हो।